इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, Rape के दोषी को सजा-ए-मौत, नया कानून आ रहा है। ममता सरकार बड़ा कानून बनाने जा रही है। सोमवार को विधानसभा में बिल पेश होगा। पूरा प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। ममता कैबिनेट ने बिल पास भी कर दिया है और अब सोमवार को विधानसभा में इसे पेश किया जाएगा। नए कानून में समयबद्ध सुनवाई का प्रावधान रखा गया है। इसके अलावा सजा-ए-मौत या मरने तक जेल में रखने का प्रावधान इस बिल में किया गया है। आरोपियों से ज्यादा मुआवजा या जुर्माना वसूला जाएगा। कोलकाता डॉक्टर Rape हत्याकांड के बाद ये सख्ती बरती जा रही है। ममता सरकार नया कानून बनाने जा रही है। सोमवार को विधानसभा में बिल पेश होगा। ममता कैबिनेट ने बिल को पहले ही पास कर दिया है। नए कानून में सजा-ए-मौत या मरने तक जेल में रखने का प्रावधान आरोपियों के खिलाफ रखा गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, Rape के दोषी को सजा-ए-मौत, नया कानून आ रहा है। ममता सरकार बड़ा कानून बनाने जा रही है। सोमवार को विधानसभा में बिल पेश होगा। पूरा प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। ममता कैबिनेट ने बिल पास भी कर दिया है और अब सोमवार को विधानसभा में इसे पेश किया जाएगा। नए कानून में समयबद्ध सुनवाई का प्रावधान रखा गया है। इसके अलावा सजा-ए-मौत या मरने तक जेल में रखने का प्रावधान इस बिल में किया गया है। आरोपियों से ज्यादा मुआवजा या जुर्माना वसूला जाएगा। कोलकाता डॉक्टर Rape हत्याकांड के बाद ये सख्ती बरती जा रही है। ममता सरकार नया कानून बनाने जा रही है। सोमवार को विधानसभा में बिल पेश होगा। ममता कैबिनेट ने बिल को पहले ही पास कर दिया है। नए कानून में सजा-ए-मौत या मरने तक जेल में रखने का प्रावधान आरोपियों के खिलाफ रखा गया है।